हाय फ्रेंड, मैं प्रतिभा, kitchen with pratibha में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आज मैं लेकर आई हूँ व्रत स्पेशल रामदाने की रेसिपी। ये रामदाने की स्वीट रेसिपी है, इसे आप बर्फ़ी भी बोल सकते हैं या चकली भी बोल सकते हैं। अगर ना काटे तो चकली है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मुंह में घुल जाने वाली मिठाई है, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। गैस पे चढ़ा लिया है हमने एक कढ़ाई और ये देखिए हमारी टोटल इतनी ramdana है। इसे rajgira भी बोला जाता है और इसे हम इतनी रमदाने को कई बार में भूनेंगे। ये एक बार में नहीं भुनेगा क्योंकि ये बहुत फैलता है। थोड़ी सी ramdana डाल करके इसे एक कॉटन के कपड़े से हल्का मिला, मिला दें, फिर ढक करके इसे भूनें। अगर हम खुले में इसे भूनेंगे ना तो ये पूरे किचन में आतंक मचा देगा। इसे सावधानी से ही भूनना पड़ता है। इस प्रकार देखिए मैं थोड़ा हटा रही हूँ, देखिए किस तरह से उछल उछल कर बाहर आ रहा है। तो सावधानी से ही भूनें, देखिए, और ढक करके ही भूनें, नहीं तो पूरे किचन में फैल जाएगा। इसलिए आप जब भी भूनें तो सावधानी से ही भूनें। तो इस प्रकार से ये हमारा भून करके तैयार हो जाता है। इसे अब हम पलट लेंगे एक बर्तन में। वापस फिर से इसी कढ़ाई में हम थोड़ी सी और ramdana डालेंगे और इसे भी इसी प्रकार से थोड़ा सा मिला करके कॉटन से और ढक करके पूरा चटकने देंगे। इसी प्रकार बाकी बचे हुए रमदाने को भी हम भून लेंगे। और ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाला रेसिपी है। आपको जब भी व्रत रखें तो अगर आपके पास ये ramdana है तो ऐसे ही कढ़ाई में भून लीजिए। आप चाहें तो इसे दूध में डाल करके थोड़ी सी चीनी के साथ हलवा भी बना सकते हैं, या फिर ऐसे बर्फ़ी बना लीजिए, लड्डू भी बना लीजिए, कुछ भी बना सकते हैं। इस तरह से हमारे ये सारे रामदाने भून चुका है। अब इसकी हम बनाएंगे बर्फ़ी। बर्फ़ी बनाने के लिए हमने गैस पे कढ़ाई रख लिया है। उसी कढ़ाई में हम डाल रहे हैं ये करीब ढाई सौ ग्राम चीनी है, एक गिलास पानी। इसको डाल करके इसकी एक हल्की चिपचिपी सी चाशनी तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से ये इसे पका लगभग पाँच से छः मिनट लगेगा।
तो इस प्रकार से बीच बीच में चलाते हुए पकाएं। इलायची कूट करके हरी इलायची के दाने मैंने डाल दिए। इसमें ना भी डालें तब भी ये बहुत टेस्टी होता है, ज़रूरत नहीं है डालने के, पर फिर भी मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ ताकि और अच्छी इसकी स्वाद आ जाए। देखिए इस प्रकार ये हल्का चिपचिपापन इसमें आ रहा है। तो ये हमारा चाशनी तैयार है। अब इसमें जाएगा हमारा सारा रामदाना। तो इस रामदाने को डाल करके हम इस तरह चलाएंगे। नीचे का मैंने थोड़ा सा बचा लिया था क्योंकि वो थोड़ा टाइट होता है तो उसको मैंने बचा दिया था। इस प्रकार इसको मिलाते हुए चलाएंगे और फिर एक प्लेट में मैंने घी लगा के रख लिया है, उसमें इस सबको निकाल लूँगी। इस प्रकार से मैं उसमें निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। तो चलिए निकालते हैं अपनी। देखिए इस प्रकार सारे रामदाने को निकाल के प्लेट में दबा लेंगे। इस तरह से पूरे ऊपर से बराबर कर लेंगे इस स्पून की सहायता से, उसमें थोड़ी सी घी लगा करके। तो देखिए इस तरह से इसे
अगर ना काटे तो चकली हो जाती है।
और मैं यहाँ लेकिन इसको काट रही हूँ तो ये हमारी बर्फ़ी बन जाएगी। तो इस प्रकार इसे काट लेती हूँ।
इस प्रकार हमारे सारे चकली कट करके बर्फ़ी तैयार हो चुका है। अब इस पर हम चाहें तो गार्निश भी कर सकते हैं। मैं यहाँ किशमिश और नारियल से गार्निश कर रही हूँ, आप कुछ और भी ले सकते हैं। देखिए इस प्रकार से ऊपर थोड़े-थोड़े नारियल किशमिश फैला दीजिए, इससे यह और भी सुंदर लगने लगेगा। तो देखा आपने इसे बनाना कितना आसान है, पर बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। फ्रेंड्स, अगर चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching my video.